पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह कल चंडीगढ़ में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। माना जा रहा है कि कैप्टन अमरिंदर सिंह इसमें नई पार्टी का ऐलान कर सकते हैं। इसके अलावा अन्य मुद्दों को लेकर भी कैप्टन अमरिंदर सिंह अपना रुख साफ कर सकते हैं। पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह कल बुधवार को पंजाब में बड़ा ऐलान कर सकते हैं। इसके लिए कैप्टन पिछले करीब एक महीने से काम कर रहे थे। कैप्टन अमरिंदर सिंह के प्रेस कॉन्फ्रेंस का पता चलते ही Congress ने अपने विधायकों से संपर्क साध लिया है। इसके अलावा बड़े नेताओं की मूवमेंट पर भी नजर रखी जा रही है। चर्चा है कि कैप्टन प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपनी राजनीतिक ताकत दिखा सकते हैं। खासकर चरणजीत सिंह चन्नी के सी एम बनने के बाद मंत्री पद से हटाए विधायकों पर भी सबकी नजर है। दरअसल पंजाब में मुख्यमंत्री पद से हटाए जाने के बाद से ही कैप्टन अमरिंदर सिंह के तेवर काफी तीखे हैं। कैप्टन ने पहले Congress से अलग राह करते हुए अपने तेवर दिखाए, तो बाद में पंजाब में अलग राजनीतिक पार्टी बनाने की घोषणा भी ट्विटर के जरिए की थी। तब कैप्टन ने कहा था कि वो अलग पार्टी बनाएंगे और बीजेपी के साथ शर्त के साथ गठजोड़ करेंगे। इसी के साथ अकाली दल से अलग हुए नेताओं जैसे ढिंडसा गुट के साथ गठजोड़ करेंगे। साथ ही कैप्टन ने ब्रह्मपुरा गुट के साथ भी गठजोड़ का ऐलान किया था। चर्चा है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में कैप्टन अमरिंदर सिंह कृषि कानून, बी एस एफ का दायरा बढ़ाए जाने के मुद्दे और पाकिस्तानी मित्र अरूसा आलम से जुड़े विवाद पर भी खुलकर बोलेंगे। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने पाकिस्तानी मित्र अरूसा आलम को लेकर दिग्गज Congress हस्तियों के साथ उनका फोटो जारी कर जवाब दिया है। दूसरा मामला किसान आंदोलन से जुड़ा है, जिस पर कैप्टन की नई पार्टी की सियासत घूम रही है। कैप्टन ने कृषि कानूनों पर फैसले के बाद ही बीजेपी से गठजोड़ की बात कही है। ऐसे में इस मुद्दे पर कैप्टन की प्रतिक्रिया अहम रहेगी। इसके अलावा पंजाब में कल हुई सर्वदलीय मीटिंग के जरिए चन्नी सरकार ने बी एस एफ के अधिकार बढ़ाने के खिलाफ प्रस्ताव पास कर दिया है। इस पर भी कैप्टन से सवाल जवाब होंगे। जाहिर है पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़े ऐलान कर सकते हैं। इससे पहले कैप्टन अमरिंदर सिंह ने पद से हटने के बाद जिस तरीके से अपने तीखे तेवर दिखाए हैं, उससे पंजाब की राजनीति में हलचल बढ़ी हुई है। लिहाजा कैप्टन अमरिंदर सिंह की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर तमाम राजनीतिक निगाहें लगी हैं। कैमरामैन विदर्भ के साथ प्रदीप कुमार, टोटल न्यूज़, दिल्ली।